हेलो नमस्कार दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए आज मैं बताने जा रहा कि कैसे आप जो भी आपका घर में bijli metre लगे हैं, अगर वो आपके bijli metre ख़राब हो जा रहे हैं तो अपने आपके जो पास है, पास में जो भी पावर हाउस है या जहाँ पे आपके जो मुख्य अभियंता बैठते हैं उनको आप पत्र कैसे लिखेंगे उसके बारे में पूरा डिटेल से बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पे आप उनको पत्र लिखने के लिए सबसे पहले करना क्या पड़ेगा, इसकी पूरी डिटेल, उसका जो प्रोफार्मा होता है, आपने पहले पत्र लिख रखा होगा तो ज़रूर ज़रूर इस पत्र को भी आप बड़े ही आसानी से लिख पाएंगे। तो देखिए मैं पूरी प्रोफार्मा को बना दिया हूँ। इस प्रोफार्मा के माध्यम से आप सेम टू सेम यहाँ पर अपना नाम बदलकर ऐसे ही लिख के जो भी आपके पास में जेई हो या जो बिजली विभाग के अभियंता हो उनके पास ये जमा करेंगे तो आपका जो bijli metre ख़राब हुआ है उसको जल्द से जल्द बदल लिया जाएगा। और जो भी काम बिजली विभाग से संबंधित रहती है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं ज़रूर ज़रूर उस पर वीडियो बना दूंगा और वहां से आपको लाभ मिल जाएगा। तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें और अभी लाइक करें, ज़रूर ज़रूर अभी वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक कर दें। तो चलिए उस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, जैसे पहले तो आपको लिखना पड़ेगा सेवा में मुख्य अभियंता उत्तर प्रदेश बिजली विभाग करछना प्रयागराज। तो इस जगह आप करछना प्रयागराज की जगह आप जहाँ के रहने वाले हैं उस जगह का नाम लिखिए, जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ का नाम लिखिए। उसके बाद में विषय क्या है, विषय है bijli metre बदलने के लिए आवेदन। तो bijli metre बदलने के लिए आवेदन आप कैसे करेंगे मान्यवर, देखिए मैं दिनेश कुमार सिंह करछना का निवासी हूँ, आपको सूचित करना चाहता हूँ मेरे विद्युत मीटर का नंबर पचहत्तर अट्ठाईस दस दस उनतीस बारह है, जो उत्तर प्रदेश बिजली विभाग द्वारा सन 2018 में लगाया गया था, परंतु पिछले तीन महीनों से यह बिजली का मीटर काम नहीं कर रहा है, अतः मीटर रीडिंग भी नहीं किया जा रहा है किया जा रहा है। अभी आप लोग औसत हिसाब से बिल भेज रहे हैं, परंतु इस प्रकार की व्यवस्था अधिक दिनों तक नहीं चल सकती है। अतः महोदय से अनुरोध है कि आप शीघ्र ही खराब मीटर के स्थान पर नया मीटर लगवाने की व्यवस्था करें, जिससे सही मीटर रीडिंग लेना मुमकिन हो सके। आशा है कि आप आवश्यक कदम उठाएंगे। उसके बाद में आपको धन्यवाद लिखना है और नीचे अपना नाम लिखना है और अपना जहाँ से रहने वाले उसको लिखना है और उस दिन की आपको इधर लेफ्ट साइड में दिख रहा होगा डेट, तो डेट ज़रूर ज़रूर डाल दे। उसके बाद में आपके जो पास के अभियंता है, मुख्य अभियंता, वहाँ पर ले जाकर इसको जमा कर दें। तो जो भी आपका bijli metre ख़राब हुआ है उसको जल्द से जल्द बदल लिया जाएगा। और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। इस तरह की वीडियो इस पर लगातार आती रहती है तो ज़रूर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो देखिए यहाँ पे पूरी मैंने डिटेल को बताया आप कैसे कर सकते हैं, इसी तरह से बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को समाप्त करते हैं। Thanks for watching this video.